तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो के साथ। आज आपके सामने टीवीएस की काफ़ी popular loading vehicle XL hundred self start heavy duty, total पांच कलर ऑप्शन के साथ ये व्हीकल आती है। दोस्तों अगर आप भी 2023 में XL 100 heavy duty लेने वाले हो या लेने की प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। क्या क्या इसमें आपको Features मिल जाते हैं, Mileage कितना निकाल करके दे देती है, स्पेसिफिकेशन क्या है, और 2023 में इसकी कीमत भी पहले से बढ़ चुकी है तो इसकी नई डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या निकल के आ रही है, ये सारी जानकारी आपको वीडियो के लास्ट तक मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो राउंड शेप के आपको हेलोजन हेडलैम्प सेटअप आपको मिल जाते हैं लो बीम और हाई बीम के साथ। और इसके ऊपर में आप चारों तरफ देख सकते हो काफ़ी शानदार आपको क्रोम की ट्रीटमेंट देखने को मिल जाती है। बल्ब के यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि फुल्ली फ्लेक्सिबल दिए गए हैं। और सामने से यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल के आपको सेटअप मिल जाते हैं। नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकते हो और इसके साथ साथ इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक स्प्रिंग हाइड्रोलिक टाइप के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसके ऊपर आप रबर गैटर देख सकते हो, सिंगल पीस हॉर्न आपको मिल जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो फुल मेटल बॉडी का फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है ग्लॉसी ब्लैक कलर फिनिश के साथ, जिसके आगे में आपको फाइबर बॉडी की हल्की सी आपको वर्क देखने को मिल जाती है। दो पचास सोलह के यहाँ पे आपको ट्यूब वाले टायर मिल जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो सोलह इंचेस का स्पोक व्हील दिया गया है। सेफ्टी की बात करें तो कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाती है, मतलब कि दोनों ब्रेक एक साथ काम करती है। 110 एम एम का यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं इसके राइट साइड की ओर। तो यहाँ से आप इसका पूरा राइट साइड का व्यू देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको मिल जाता है। फ्यूल टैंक की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी शानदार आपको थ्री टोन कलर के ग्राफिक के वर्क दिए गए हैं, जिस पे आपको टीवीएस की स्टिकर वर्क मिल जाती है। चार लीटर का आपको कैपेसिटी मिल जाता है, जिसमें आपको एक दशमलव दो पाँच लीटर की रिजर्व फ्यूल मिल जाती है। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो, इसके साथ साथ क्रोम के फिनिश के साथ कुछ इस तरह का आपको हैंडल बार मिल जाता है। मेन हेडलाइट की स्विच देख सकते हो, यहाँ पे आपको डीआरएल का स्विच मिल जाता है, नीचे आपको टर्न इंडिकेटर और हॉर्न की स्विच मिल जाती है। दोस्तों इसमें आपको वारंट नहीं मिलता है, ब्रेक लीवर आप देख सकते हो। और इसके हैंडल के मजबूती के लिए सेंटर में यहाँ पे आपको एक रड दिया गया है, जिसमें आपको कैरी हुक मिल जाती है और रेड कलर का आप इंजन की और सेल्फ स्टार्ट का स्विच देख सकते हो। कंसोल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल्ली एनालॉग टाइप के आपको कंसोल मिल जाते हैं। स्पीडोमीटर के ऊपर आपको काफ़ी शानदार क्रोम की ट्रीटमेंट मिल जाती है, ओडोमीटर देख सकते हो, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग, मेन हेडलाइट की वार्निंग, चेक इंजन की लाइट यहाँ पे आप देख सकते हो, की पॉइंट मिल जाता है, लो फ्यूल की वार्निंग मिल जाता है और यहाँ पे आपको वार्निंग का इंडिकेशन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप इसका डैश बोर्ड देख सकते हो, यहाँ भी आपको सामान रखने के लिए अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है।
टूल बॉक्स देख सकते हो। और अगर इसके सीट कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर का मिल जाता है। टू पीस की आपको सीट मिल जाती है और कुशन आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों आप इसके पीछे वाले सीट को हटवा भी सकते हो और साइड में यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर की ग्राफिक की वर्क मिल जाती है। और पिलियन को पकड़ने के लिए यहाँ पे आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है। इसी में आपको अटैच एक हुक दिया गया है जिसे कि आप सामान आसानी से लोड कर सकते हो, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे आपको swing arm with hydraulic shock type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं। पिलियन का यहाँ पे आपको मेटल बॉडी का फुट रेस्ट दिया गया जो कि नॉन एडजस्टेबल है। किक लीवर आप देख सकते हो, इसमें आपको सेल्फ के साथ साथ किक का भी ऑप्शन मिल जाता है। ई टी एफ I यहाँ पे आपको लिखा मिल जाता है और आगे की ओर आपको XL100 heavy duty की आपको स्टिकर वर्क दी गई है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप राइडर का नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको स्पार्क प्लग मिल जाता है, ऑक्सीजन सेंसर, कैटलिटिक कन्वर्टर देख सकते हो। तो चलिए फाइनली बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें आपको निन्यानवे दशमलव सात सीसी का air cool four stroke E T F I engine मिलता है। यह इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है चार दशमलव चार पी एस का छः हज़ार आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है छः दशमलव पाँच एन एम का पैंतीस सौ आर पी एम पे। सिंगल स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है और लोडिंग कैपेसिटी आपको 130 केजी का मिल जाता है। और यहाँ पे आप इसके एग्जॉस्ट के ऊपर देख सकते हो मेटल का आपको मफलर गार्ड मिल जाता है क्रोम के फिनिश के साथ में। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो यहाँ से आप इसका पूरा रेयर प्रोफाइल देख सकते हो। काफ़ी शानदार यहाँ पे आपको बल्ब के टेल लाइट मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि फुल्ली फ्लेक्सिबल दिया गया है। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो, रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिल जाता है और मेटल बॉडी की आपको रेयर वाली मड गार्ड देखने को मिल जाती है। और अगर इसके रेयर टायर साइज की बात करें तो सेम आपको फ्रंट जैसा ही रेयर में भी आपको मिल जाता है दो पचास सोलह का ट्यूब वाला टायर। सोलह इंच का यहाँ पे आपको स्पोक व्हील दिया गया और एक सौ दस एम एम की आपको ड्रम ब्रेक मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके दूसरी ओर। तो यहाँ से आप इसका पूरा लेफ्ट साइड का व्यू देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। लेडी प्लेन के सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप सारी गार्ड देख सकते हो। इसके साथ साथ आपको ओपन चैन सेट की कवरिंग देखने को मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ में। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो जो कि मेटल बॉडी का दिया गया है। और इस साइड से भी यहाँ पे आपको थ्री टोन कलर के ग्राफिक के वर्क मिल जाते हैं। आई टेक स्टार्ट की यहाँ पे आप स्टिकर वर्क देख सकते हो और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको राइडर का नॉन एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिलता है। साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे Features मिल जाते हैं। मेन स्टैंड यहाँ पे आप देख सकते हो, इंजन पे आपको टीवीएस की ब्रांडिंग मिल जाती है। इंजन वाल कैप यहाँ पे आप देख सकते हो और xl100 heavy duty की आपको स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। क्रोम के फिनिश के साथ आपको इसका क्रैश गार्ड मिल जाता है। डायमेंशंस की बात करें तो 89 केजी की आपको कर्व वेट मिल जाते हैं। वेट आपको 670 mm का दिया गया है। लेंथ आपको अठारह सौ पंचानवे एम एम की मिल जाती है। हाइट आपको दस सौ सतहत्तर एम एम का देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों फाइनली अब बात करते हैं इसके प्राइसिंग की। तो जो 2023 में अभी इसकी एक Showroom कीमत निकल के आ रही वो है सत्तावन हज़ार दो सौ एक रुपीज़ और इसकी ऑन रोड कीमत है बहत्तर हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़।
दोस्तों अगर आप लोग Muzaffarpur से हो या आसपास के किसी भी सिटी से और टीवीएस की किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हो तो आप विजिट कर सकते हो Vivaan automobile Zero Mile Bairiya Road Muzaffarpur स्थित Showroom में। Showroom की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप भी अपनी सिटी के On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और gtt technology channel को Subscribe जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।